So what's up guys, welcome back to Rsrfinance. So जिस एप्लीकेशन के बारे में आपको डिटेल देने वाला हूँ, यहाँ पे मिलने वाला है आपको पाँच सौ रुपये का लोन। भाई देखो, इसकी दो एप्लीकेशन है, एक पुरानी है और एक नई है। दोनों में आप लोगों को, दोनों ही एप्लीकेशन में आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलने वाला है। सेम अमाउंट रहेगा, सेम टर्नओवर रहेगा, सेम डिस्पोज अमाउंट रहेगा, एवरीथिंग ऑल चीज़ें आपको सेम ही मिलने वाली है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ भाई जिस एप्लीकेशन के बारे में, उस एप्लीकेशन नाम है मनी मिंट। रिसेंटली ये रुपी आर या रुपी रुपी आर या रुपी रेट की मेरे ख्याल से सिमिलर एप्लीकेशन है। मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहा उस एप्लीकेशन का, बट मुझे नाम जैसे ही याद आता है मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। यहाँ पर देखो, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो मिनिमम लोन है वो पाँच सौ रुपये का है और जो मैक्सिमम लोन है वो दस हज़ार रुपये का है। लेकिन इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि भैया अगर आप पाँच सौ रुपये का लोन लेते हो तो दो टर्न ओवर आपको देखने को मिलेंगे। एक का मिलेगा आपको इक्कीस दिन का और एक तीस दिन का। दोनों में डिफरेंस बता देता हूँ। यहाँ पर दोनों में डिफरेंस है, अगर आप इक्कीस दिन का यहाँ पर लोन लेते हो, सेलेक्ट करते हो, तो यहाँ पर आपको छः सौ चालीस रुपये की रीपेमेंट करनी होगी। अगर आप तीस दिन का लेते हो तो यहाँ पर छः सौ चालीस रुपये की आपको रीपेमेंट करनी होगी। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि भाई पाँच सौ रुपये के लोन में बैंक में कितना आएगा? भाई चार सौ कुछ रुपये आपके अकाउंट में क्रेडिट किए जाएंगे। अगर आप ज़्यादा का स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर साफ साफ बता देगा मैक्सिमम जो है और मिनिमम जो लोन है शुरू में स्टार्टिंग में पाँच सौ या हज़ार रुपये का आपको स्टार्टिंग में मिलेगा, उससे ज़्यादा आपको लिमिट नहीं मिलेगी। मतलब कि ये है शुरू में स्टार्टिंग में या तो या फिर आपको पाँच सौ का मिलेगा या फिर हज़ार रुपये का। अब सपोज that मैं पाँच सौ रुपये का ही लेना चाहता हूँ और तीस दिन के लिए लेना चाहता हूँ, तो यहाँ पे नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मेरा जो लोन है वो ऑफर जो है वो रिजेक्ट है। पंद्रह दिन के बाद मैं अप्लाई करूँगा, कुछ रीज़न की वजह से मेरा जो है यहाँ पे रिजेक्ट हो गया था। लेकिन आप लोग अप्लाई कर सकते हो, सिर्फ सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड के थ्रू ये कंपनी आपको लोन देने वाली है। जी हाँ, और कुछ भी नहीं चाहिए, आधार कार्ड पैन कार्ड चाहिए बस। हज़ार या पाँच सौ रुपये का शुरू में स्टार्टिंग में मिलेगा, ना कि आपको तीन या चार या पाँच दस हज़ार का इनडायरेक्टली नहीं मिलेगा। पाँच सौ या हज़ार रुपये का आपको लोन मिलेगा इस कंपनी से। भाई चाइना की कंपनी नहीं है, N B F C R B I registered company है। और मैं आपको बता दूं, अगर कल को आप इसकी रिपेमेंट नहीं करते तो डायरेक्ट इफेक्ट पड़ेगा आपके CIBIL Score के ऊपर। पाँच सौ हज़ार रुपये का ड्यू मत कीजिएगा, बड़ा करना है तो बड़ा कीजिए, पाँच सौ में कुछ नहीं रखा है। हाँ लीजिए, अपना CIBIL Score इंक्रीज कीजिए टाइम टू टाइम रिपेमेंट करके, लेकिन ड्यू मत करिएगा क्योंकि पाँच सौ में कोई फ़ायदा नहीं है ड्यू करने का।